हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। दोस्तों आज है 14 जून। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 14 जून 2022 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस के बारे में। वीडियो अगर पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर जरूर करना। चैनल पर नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे डेली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, अनअकैडमी का अनबॉक्स 2022 एक बार फिर से शुरू कर दिया गया है लोगों की बहुत ज़्यादा डिमांड पर, तो दोबारा से आ गया है। इसके तहत दोस्तों अगर आप एसएससी एग्जाम का नॉन टेक्निकल का प्रिपरेशन कर रहे हैं या रेलवे एग्जाम के पैरेलल सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो एक ईयर या उससे ज़्यादा का कोई सा भी आप सब्सक्रिप्शन लेते हो तो उसमें 6 मंथ की एक्स्ट्रा वैलिडिटी आपको मिल जाएगी। ये सिर्फ 13 और 14 जून तक है, तो आप केवल आपके पास 2 दिनों का मौका बचा हुआ है। आज तो 14 जून है, तो आज और कल के लिए है। आज ही आप जा करके इसे सब्सक्राइब कीजिए। हाँ, कहीं भी अगर आपसे कूपन कोड इंटर करने को कहे तो आप लोग MJT10 यूज करना ना भूलिएगा। ध्यान रखिएगा, capital letter without any space MJT10, जिससे आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल जाए। इसके अलावा दोस्तों एक और न्यूज़ है, कोटाज टॉप एजुकेटर्स अब अनअकैडमी सेंटर्स से जुड़ चुके हैं। तो अनअकैडमी सेंटर्स अब कोटा में भी है। तो कोटा में जो लोग, जो स्टूडेंट प्रिपरेशन कर रहे हो आईआईटी, जेईई, नीट वगैरह की, वो लोग जुड़ सकते हो अनअकैडमी सेंटर्स के साथ और वहाँ पर बेनिफिट्स उठा सकते हो कोटा का। तो कोटा के सभी लर्नर्स स्पेशल बेनिफिट्स के साथ यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। अनअकैडमी सेंटर्स यहाँ पर है। ज़्यादा डिटेल के लिए आप अनअकैडमी की वेबसाइट चेक करें, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप उस पर क्लिक करके जा करके बाकी डिटेल्स पा सकते हैं। याद रखिएगा, जहां कहीं भी जो कुछ भी आप परचेज करें कूपन कोड में आपको यूज करना है MJT10। चलिए बात करते हैं लास्ट डे के क्वेश्चंस की, कहीं आप भूल ना जाओ, कर लेते हैं क्विकली रिवीजन। अभी हाल ही में चाइना ने दोस्तों चंद्रमा का सबसे डिटेल्ड मैप जारी किया हुआ है और वहीं जिला कौशल विकास योजना पुरस्कार 2022 के तहत शीर्ष जिला बना है राजकोट। और अभी पीजीआई चंडीगढ़ को दोस्तों सम्मानित किया गया है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा तंबाकू नियंत्रण में इसके प्रयासों के लिए। और वहीं झारखंड को विशेष राज्य पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था, ये भी मैंने आपको बताया ही था। यूरोपीय संसद ने कहा है कि वो 2035 तक अपने देश में पूरे जितने भी यूरोपियन यूनियन के देश हैं वहां पर पेट्रोल और डीजल कारों पर प्रतिबंध लगा देगा। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने अहमदाबाद में इन स्पेस का उद्घाटन किया हुआ है और एच एस एन सी यूनिवर्सिटी के द्वारा रतन टाटा जी को मानद डीलिट प्रदान किया गया। मंगोलिया में भारत से 4 पवित्र अवशेषों को, जो कि महात्मा बुद्ध के हैं, उनको भारत से ले जाया गया मंगोलिया में। आरबीएल बैंक के नए एमडी और सीईओ बन गए हैं आर सुब्रमण्य कुमार जी। और वहीं फिजिक्स वाला देश का 101वां यूनिकॉर्न स्टार्टअप बन गया है। तमिलनाडु राज्य सरकार ने कॉलेज के स्टूडेंट के लिए नालया थिरन कौशल कार्यक्रम शुरू किया हुआ है। ये तो टॉप 10 Current Affairs के क्वेश्चंस थे कल की वीडियो से, जिनका आपने किया क्विकली रिवीजन वन लाइनर के रूप में। वन लाइनर दोस्तों टेलीग्राम पर भी दिया जाता है, तो आप टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लो, वहां पर इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में वन लाइनर दिया जाता है।
अब बात करेंगे आज के दिन के शानदार क्वेश्चन की। तो पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स से। अजरबैजान फार्मूला वन की रेस संपन्न हुई है, इसको जीत लिया है मैक्स वर्स्टेपन ने। मैक्स वर्स्टेपन इस साल इस सीजन में शानदार प्रदर्शन कर रहे हैं, जबरदस्त प्रदर्शन कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाएंगे, Max Verstappen wins race Azerbaijan Formula One Grand Prix को। मैक्स वर्स्टेपन दोस्तों ये रेडबुल के ड्राइवर हैं और नीदरलैंड के खिलाड़ी हैं। इनके कैरियर की ये 25वीं रेस थी जीत और सीजन की इस सीजन में 5वीं रेस जीत थी इनकी। अभी तक बाकी के कौन-कौन से रेस जीत चुके हैं इस सीजन में, तो Saudi Arab Grand Prix, Emilia Romagna Grand Prix, Miami Grand Prix और स्पेनिश ग्रां प्री भी जीत चुके हैं। तो टोटल 5 ग्रैंड प्रिक्स ये जीत चुके हैं इस सीजन में। वहीं चार्ल्स लेक्लेयर ने, जो कि फेरारी के हैं, मोनाको के रहने वाले हैं, ये बहरीन ग्रां प्री और ऑस्ट्रेलियन ग्रां प्री जीते हुए हैं इस सीजन में। और सर्जियो पेरेज जो है ये रेडबुल के खिलाड़ी हैं और मैक्सिको के रहने वाले हैं, इन्होंने मोनाको ग्रैंड प्री जीता हुआ है। तो ये इस सीजन की सभी रेसेस थी, इनको भी आप याद रखेंगे। अगर आपसे पूछा जाए सबसे ज़्यादा फार्मूला वन रेस किसने जीता है, तो आप बताएंगे कौन जीता हुआ है, लुइस हैमिल्टन। 100 से ज़्यादा ग्रैंड प्रिक्स जीतने वाले भी इकलौते वो खिलाड़ी हैं। इसके अलावा दोस्तों 7 बार के वर्ल्ड चैंपियन हैं लुइस हैमिल्टन, वो रहने वाले हैं ग्रेट ब्रिटेन के और ड्राइवर हैं मर्सिडीज के। क्लियर है? तो चलिए इतना फार्मूला वन से आपको याद रखना है चीज़ें। अगला, दुनिया की दूसरी सबसे लंबे समय तक राज करने वाली राजशाही महिला कौन बन गई हैं? तो वो बन गई हैं दोस्तों क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय। सबसे ज़्यादा समय तक शासन करने के मामले में अब ये सेकेंड पोजीशन पर आ चुकी हैं। इन्होंने अभी हाल ही में थाईलैंड के राजा का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। यहाँ पर आप एनडीटीवी का आर्टिकल भी देख पाएंगे, Queen Elizabeth the second become world second large, uh, longest monarch. तो इन्होंने दोस्तों बेसिकली थाईलैंड के जो राजा थे, थाईलैंड के राजा थे भूमिबोल अदुल्यादेज, तो इनके टाइम पर इनका जो रिकॉर्ड था 70 वर्षों का, 70 वर्षों का, 70 वर्ष कुछ दिन का, उसका रिकॉर्ड तोड़ दिया है इन्होंने। लेकिन अभी भी दूसरे पर हैं, फर्स्ट पर हैं लुई चौदहवें। लुई चौदहवें दोस्तों फ्रांस के थे और ये 72 वर्ष 100 दिन तक शा-, 110 दिन तक शासन किए हुए थे, 1643 से 1715 के बीच में। तो अभी इनसे ये पीछे हुए हैं क्योंकि 70 वर्ष समथिंग दिन, 200 कुछ दिन इनके हुए हैं, ठीक है। तो महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के अगर 2 वर्ष और ये शासन करती हैं तो फिर दुनिया में ये सबसे ज़्यादा समय तक शासन करने वाली रानी या सम्राट बन जाएंगे। ये ब्रिटेन की महारानी है। 1953 में इनको दोस्तों पहली बार महारानी बनाया गया था, तब से ये है ब्रिटेन की, ठीक है। 96 वर्ष की इनकी उम्र हो चुकी है। 70 वर्षों का कार्यकाल पूर्ण होने पर प्लेटिनम जयंती मनाई जा रही है यहाँ पर। क्लियर है बिल्कुल। अगला, थ्री डी मैपिंग को बढ़ावा देने के लिए मैप माई इंडिया ने किससे समझौता किया? तो मैप माई इंडिया ने दोस्तों अभी हाल ही में इसरो के साथ समझौता किया है, जिससे थ्री डी मैपिंग को और अच्छे से ये इम्प्रूव कर सके और अच्छे से प्रमोट कर सके। यहाँ पर भी आप देख पाएंगे आर्टिकल है map my India joins hand with ISRO to boost three D mapping, three D mapping को बूस्ट करने के लिए। तो मैप माई इंडिया के जो करंट टाइम पर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर और सीईओ हैं रोहन वर्मा, इन्होंने अभी हाल ही में कोलैब किया है, कोलेब्रेशन किया है इसरो के साथ, जिससे इंडिया का प्रॉपरली और अच्छे से डिटेल मैप जारी किया जा सके। अब इसमें इसरो से क्यों समझौता किया गया है? क्योंकि इसरो है ये सैटेलाइट सर्विस यही तो प्रदान करेगा, तो सैटेलाइट सर्विसेज वगैरह ये यहाँ से लेगा और उसके बाद मैप अच्छे से जारी कर सकेगा। तो थ्री डी मैपिंग को बढ़ावा देने के लिए किया है। साथ ही साथ ये मेटावर्स में अपने आप को एंटर कर रहा है मैप माई इंडिया। मेटावर्स जो है वर्चुअल दुनिया है, आप सबको पता है, तो इसमें भी ये थ्री डी मैपिंग बहुत ज़्यादा काम आने वाली है, तो इसलिए ये कर रहा है। साथ ही साथ यहाँ पर ये वनस्पति मानचित्र, गर्मी के नक्शे या फिर मौसम के नक्शे, एयर क्वालिटी के मैप का सटीक, अ, लोकेशन, ये सारी चीज़ें भी इसरो की मदद से मैप माई इंडिया को मिल सकेगी। इसरो के बारे में अगर बात करें दोस्तों तो उन्नीस सौ उनहत्तर में 15 अगस्त को यहाँ पर इसकी स्थापना हुई थी। बेंगलुरु में इसकी हेड, हेडक्वार्टर है, इसका मुख्यालय है और इसके अध्यक्ष हैं एस सोमनाथ जी। इसरो के आगामी मिशन की बात करें तो गगनयान मिशन लगा हुआ है, चंद्रयान थ्री भी लॉन्च करेगा इसरो, आदित्य एल वन भी लॉन्च करेगा। आदित्य एल वन जो होगा ये सौर मिशन होगा, चंद्रयान थ्री जो होगा ये चंद्र मिशन होगा, गगनयान जो होगा इसके तहत इसरो अंतरिक्ष में यात्रियों को भेजेगा। एक और समुद्रयान भी लगा हुआ है, समुद्रयान लाइन में है। समुद्रयान के तहत समुद्र में इसरो भेजेगा, समुद्र की सतह में मनुष्यों को। ओके, अगला, हाल ही में नॉर्वे शतरंज ग्रुप ए ओपन शतरंज टूर्नामेंट किसने जीता? तो इसको जीत लिया है दोस्तों आर प्रज्ञानंद ने। आर प्रज्ञानंद यहाँ पर देख पाएंगे आप, इन्होंने Norway chess open A event group A event जीत लिया हुआ है फ्राइडे को 7.5 स्कोर करने के साथ साथ 9 राउंड में, और ये भारत के ग्रैंड मास्टर हैं ही प्रज्ञानंद। अभी ये पिछले दिनों में काफ़ी ज़्यादा चर्चे में थे क्यों, क्योंकि इन्होंने दोस्तों मैग्नस कार्लसन को हरा दिया था, वो भी दो दो बार हरा दिया, दो दो बार एक महीने के अंदर अंदर इन्होंने हरा दिया था और बिल्कुल सेंसेशन बन करके सामने आ गए थे आर प्रज्ञानंद। तो ये तमिलनाडु के हैं और जीत चुके हैं नॉर्वे शतरंज ग्रुप ए ओपन टूर्नामेंट। अच्छा, इनके कोच का नाम अगर आपसे पूछा जाए तो आप बताएंगे आर बी रमेश, और ये 2018 में ग्रैंड मास्टर बने थे। जब ये बने थे तब उस टाइम पर तो सबसे युवा बने थे, हालांकि डी गुकेश आकर के इनका रिकॉर्ड तोड़ दिए। फिलहाल बावनवें ग्रैंड मास्टर ये हैं और अभी जो लास्ट के दो तीन ग्रैंड मास्टर हैं उनका नाम मैं अभी वीडियो में आगे याद करवाऊंगा आपको, क्योंकि अभी एक और न्यूज़ आई है ग्रैंड मास्टर से, चौहत्तरवें ग्रैंड मास्टर भी मिल गए हैं इंडिया के। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। अगला, हाल ही में चौन सू हुई किस देश की पहली महिला विदेश मंत्री बनी है? तो ये नॉर्थ कोरिया की दोस्तों पहली फॉरेन मिनिस्टर, पहली फीमेल फॉरेन मिनिस्टर नियुक्त की गई हैं चो सोन हुई। यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाएंगे हिंदुस्तान न्यूज हब का। ये अमेरिका और नॉर्थ कोरिया के बीच जो न्यूक्लियर टॉक हुआ था उसमें भी ये हिस्सा ली हुई थी। पहले ये तो दोस्तों उप विदेश मंत्री थी, अब ये विदेश मंत्री के रूप में प्रमोट हो गई हैं। तो ये वहाँ के पूर्व सैन्य अधिकारी री सोन गोन से पद ग्रहण करेंगी, यानी उनकी जगह पर आई हुई हैं चो सोन हुई। नॉर्थ कोरिया, चलिए वर्ल्ड मैप में आपको दिखाता हूँ। तो वर्ल्ड मैप में देख पाएंगे आप दोस्तों, ये रहा अपना प्यारा भारत। यहाँ से आप लोग आएंगे चाइना की तरफ, चाइना से थोड़ा सा ऊपर उठ करके आएंगे तो यहाँ पर आपको कोरिया गणराज्य दिख जाएगा। इसमें आपको ऊपर मिलेगा नॉर्थ कोरिया, नीचे मिलेगा साउथ कोरिया। देखिए यहाँ पर बीच में ये दोनों देश के बीच में सीमा लगती है और यहीं से लाइन एक गई हुई है, लाइन गई है, उस लाइन का नाम है थर्टी एट्थ पैरेलल। क्या नाम है? थर्टी एट्थ पैरेलल। तो ये आपको याद रखना है क्योंकि थर्टी एट्थ पैरेलल जो है ये नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को अलग करती है। तो क्वेश्चंस ऐसे भी बने हैं एग्जाम में कि निम्न में से कौन सी रेखा उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया को अलग करती है, तो आप बोलेंगे थर्टी एट्थ पैरेलल। क्लियर है? तो ऊपर देख पाएंगे आप नॉर्थ कोरिया है, ये उतना ही पीछे है जितना ज़्यादा आगे है साउथ कोरिया। साउथ कोरिया बहुत ज़्यादा डेवलप्ड कंट्री है, वहीं नॉर्थ कोरिया काफ़ी ज़्यादा, अ, पीछे है क्योंकि यहाँ पर तानाशाही चलती है। प्योंगयांग जो है यहाँ की कैपिटल है और यहाँ की करेंसी होती है कोरियंस पीपुल वॉन, और यहाँ के तानाशाह कौन है? Kim Jong Un. क्लियर? तो चलिए यहाँ पर आप देख पाएंगे बगल में जापान भी है, जापान भी विकसित देश है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में डब्ल्यू टी ओ का बारहवां मंत्री स्तरीय सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो ये दोस्तों आयोजित हुआ अभी जिनेवा स्विट्जरलैंड में। वहीं पर इसका हेडक्वार्टर है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का, यानी विश्व व्यापार संगठन का। तो इसमें बारहवां मंत्री स्तरीय सम्मेलन अभी आयोजित हुआ। यहाँ पर भी आप आर्टिकल देख पाएंगे। देखिए आप लोग के लिए दोस्तों मेहनत की जा रही है काफ़ी ज़्यादा पीपीटी में, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपको कंटेंट प्रोवाइड कराया जा रहा है। तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर कर दिया करो। आप लोग शेयर नहीं करते हो तो अच्छा नहीं लगता है। तो यहाँ पर कंटेंट आपको दोनों लैंग्वेज में दिया जा रहा है और यकीन मानिए काफ़ी ज़्यादा रिसर्च लगती है इसको सबको ढूंढने में कि आपको कौन सा परफेक्ट आर्टिकल दिखाया जाए जहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा आपको डिटेल्स मिल सके, ठीक है, और टू द पॉइंट मिल सके। तो इसलिए यहाँ पर, अ, मेहनत ज़्यादा लगती है। तो प्लीज़ आप लोग थोड़ा सा सपोर्ट दिखाओ, शेयर वगैरह किया करो, आप लोग लाइक भी कर दिया करो। बहुत सारे लोग वीडियो देखते हैं, लाइक नहीं करते हैं, पता नहीं क्यों। डेली रोजाना आते हैं, वीडियो देखेंगे लेकिन लाइक नहीं करेंगे। फिलहाल यहाँ पर ट्वेल्थ हुआ था डब्ल्यू एच टी ओ का मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस। यहाँ पर पीयूष गोयल जी भड़क गए थे। क्यों भड़क गए थे?
उनका ये कहना था कि देखो ऐसा है कि डब्ल्यूटीओ जो है ये एक्चुअली में कुछ सैंक्शन लगाने की बात भी कर रहा था अमेरिका, इंडिया पर, कह रहा था कि इंडिया जो है मनमानी कर रहा है और वो उम्मीद से ज़्यादा चीज़ें फ्री दे रहा है या मतलब बहुत सारी चीज़ें रूल्स को तोड़ रहा है। तो फिर पीयूष गोयल जी का कहना था कि आप लोग के नियम के अकॉर्डिंग हम अपने देश के किसानों को या गरीबों को अगर जो मुफ्त अनाज दे रहे हैं उसको देना बंद नहीं करेंगे। तो इस बात को लेकर के था कि डब्ल्यूटीओ का ये था कि आप जो है वो मुफ्त में राशन वहाँ पर क्यों दे रहे हो, मतलब क्योंकि व्यापार संगठन है, इसका तो मेन पर्पज़ यही होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा व्यापार करवाए, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ये हो जा रहा था कि हम व्यापार उतना एक्सपोर्ट नहीं करेंगे, हम यहाँ पर आप देख रहे हो कि योजना के तहत दिया जा रहा था बहुत सारा राशन। तो ये बात लेकर के विवाद हुआ और काफ़ी ज़्यादा कल चर्चे में भी रहा ये सम्मेलन, तो यहाँ से क्वेश्चन भी बन सकता है। और ऑब्वियस सी बात है जिनेवा में इसका हेडक्वार्टर है, वहीं पर ये आयोजित किया गया। लेकिन पिछली बार ये होना था कजाकिस्तान में, लेकिन कजाकिस्तान में कोविड नाइन्टीन के कारण नहीं हो पाया। प्रत्येक दूसरे वर्ष ये आयोजित किया जाता है, तो ये 2020 में होना था कजाकिस्तान में, लेकिन कोविड की वजह से ये नहीं हो पाया था, तो अब यहाँ पर हो रहा है। क्लियर है। इसकी महानिदेशक है नगोंजी ओकोंजो इवेला, ये नियुक्त की गई हैं अभी कुछ ही महीनों पहले, तो इनका नाम पूछा जाएगा आपसे। 1995 में इसका हेडक्वार्टर स्थापना हुआ था, हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। एक होता है डब्ल्यूटीओ, एक होता है यूएनडब्ल्यूटीओ, ठीक है। तो यूएनडब्ल्यूटीओ जो होता है दोस्तों वो होता है यूनाइटेड नेशन का वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन, वो विश्व वो विश्व पर्यटन संगठन है। उसका हेडक्वार्टर पूछा जाए आपसे तो आप बताएंगे उसका हेडक्वार्टर मैड्रिड में है। कहाँ पर है? मैड्रिड स्पेन में है उसका हेडक्वार्टर। तो दोनों का हेडक्वार्टर अलग अलग जगह है, दोनों अलग अलग संस्था है, कंफ्यूज नहीं होना। अगला, हाल ही में राष्ट्रीय सीमा शुल्क और जीएसटी संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? तो इसका उद्घाटन गोवा में किया गया। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने उद्घाटन किया है। यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाएंगे, फाइनेंस मिनिस्टर सीतारमण इनॉग्रेट धरोहर। इसका नाम एक्चुअली में धरोहर रखा गया है, धरोहर जो है इसका नाम है national museum of customs and GST, Goa में इसका उद्घाटन किया गया है। अब धरोहर जो है एक्चुअली में जिस बिल्डिंग में बनाया गया है, जो कि पहले ब्लू बिल्डिंग के नाम से जाना जाता था, उससे भी पहले ये अल्फा डेंगा के नाम से जाना जाता था, जो कि पुर्तगाली शासन के टाइम से ही था। आपको पता होना चाहिए पुर्तगाल वाले ही सबसे लास्ट में छोड़ करके गए गोवा को। तो अल्फा डेंगा जो बिल्डिंग थी वहीं पर म्यूजियम बना दिया गया है और इसमें भारत जो है वो अभी तक जो भी कस्टम्स वगैरह जो वसूली किया है, जो भी चीज़ें जब्त किया हुआ है, ठीक है, और भी जो भी चीज़ें यहाँ पर डिटेल्स चीज़ें हैं, कलाकृतियाँ हैं, वो म्यूजियम में इसमें रखा जाएगा। तो भारत का ये पहला जीएसटी संग्रहालय होगा अपने टाइप का। क्लियर। तो निर्मला सीतारमण जी ने इसका उद्घाटन किया गया है, किया है, याद रखना है।
MJT education का टेलीग्राम ग्रुप है, इसको ज़रूर ज्वाइन कीजिए। और ये ई बुक देखिए, मैं आपसे कह रहा था बहुत पहले से भी कि रेलवे है, ये पूछेगा ज़रूर डेढ़ साल पहले से। आप कोई भी एग्ज़ाम रिव्यू उठा करके देख लो दोस्तों, किसी का भी, सभी स्टूडेंट दे करके आ रहे हैं ntpc का जो एग्ज़ाम, बस यही बोल रहे हैं कि करंट अफेयर तो भाई 2021 से खूब पूछा गया था। और मैं ये ई बुक कब से प्रमोट कर रहा हूँ और आपको जो ntpc का जो बैच दिया था उसमें भी 2021 का बहुत अच्छे से डिटेल में आपको दिया था कंटेंट, और यकीन मानो कि दिल खुश हो गया है, 100% क्वेश्चंस मैच कर रहे हैं करंट अफेयर के, और जीके जीएस के भी सारे क्वेश्चन मैच कर रहे हैं जो कोर्सेज में आपको प्रोवाइड कराए गए थे। तो ये अचीवमेंट है। और आप लोग जब आ करके कमेंट करते हो, बताते हो सर पूरा का पूरा क्वेश्चन भिड़ गया था, एकदम मज़ा आ गया सॉल्व करके, तो दिल को तसल्ली होती है कि जो कंटेंट मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ तो वो अच्छा चीज़ है, अच्छी चीज़ें हैं, धीरे धीरे पहुँच रही हैं आप तक, ठीक है। तो धीरे धीरे हम लोग चलेंगे आगे, ग्रो होंगे, लेकिन कॉन्फिडेंस के साथ, क्वालिटी के साथ और कंटेंट के साथ होंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखो बिल्कुल भरोसे के साथ, कोई सा भी आपका एग्जाम क्यों ना हो, आपके 100% क्वेश्चन में मैच करवाऊंगा, ये मेरी जिम्मेदारी है। और सिर्फ मैच नहीं, आपको याद भी करवाऊंगा। आपको अगर पता हो तो यूट्यूब पर भी 3 से 4 बार दोस्तों जनवरी से लेकर, जनवरी 2021 से लेकर के मैराथन क्लासेस चलवाई गई थी, 3 से 4 बार जनवरी 2021 से लेकर के, अ, चलाई गई थी, और एक बार लास्ट टाइम पर सुपर फास्ट रिवीजन भी करवाया गया था। तो इस प्रकार से बहुत बार रिवीजन यूट्यूब पर भी फ्री में करवाया गया। जो बच्चे यूट्यूब पर ही केवल क्लास लिए हों उनका भी पूरा का पूरा फायदा हुआ है। अगला, हाल ही में किस देश की राजदूत रबाब फातिमा को संयुक्त राष्ट्र की अवर महासचिव नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों बांग्लादेश की ये राजदूत थी रबाब फातिमा, इनको संयुक्त राष्ट्र में अवर महासचिव नियुक्त किया गया है। ये बड़ी न्यूज़ है। ये बांग्लादेश की पहली महिला राजनयिक बन गई हैं इस पद पर पहुंचने वाली, तो इनको अभी नियुक्त किया गया है। यहाँ पर भी आप आर्टिकल देख पाएंगे। ये एम्बेसडर हैं रबाब फातिमा बांग्लादेश की। इनको अभी हाल ही में एंटोनियो गुटरेस जी के द्वारा, जो कि, अ, जनरल सेक्रेटरी हैं दोस्तों यूएनओ के, उनके द्वारा अंडर सेक्रेटरी जनरल नियुक्त किया गया है यूनाइटेड नेशन में। ओके, तो बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ये, बांग्लादेश के लिए भी है। किसकी जगह पर आएंगी? ये जमैका के कार्टेने रेटरी की जगह ले रही हैं। तो ये इस पद पर नियुक्त होने वाली बांग्लादेश की पहली महिला राजनयिक बन गई हैं। बांग्लादेश में दोस्तों अभी जनसंख्या की, डिजिटल जनसंख्या की गणना शुरू होने जा रही है, और बांग्लादेश एक ऐसा देश है जहां पर जनसंख्या घनत्व सबसे ज़्यादा है दुनिया में। और यही क्वेश्चन अभी पूछा गया था रेलवे एग्जाम में, और आपको जनसंख्या जनगणना पर वीडियो बना करके दी गई थी। अभी कल शाम को मैंने एक वीडियो दी हुई है आपको, जिसमें मैंने रिव्यू किया हुआ है क्या क्या क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो और क्या क्या चीज़ें आपको पढ़ करके जानी है। अगर आपका cbt 2 लगा हुआ है लास्ट टाइम पर आपको क्या क्या पढ़नी है, तो वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा। 10 मिनट की वीडियो है और 10 मिनट में आपको पता लग जाएगा कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं और किस किस टॉपिक को आपको पढ़ करके जाना है, जिससे आप मैक्सिमम स्कोर कर सको लास्ट टाइम पर। अगला, भारत के चौहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो दोस्तों इंडिया को चौहत्तरवां ग्रैंड मास्टर भी मिल गया है। चौहत्तरवें ग्रैंड मास्टर हैं राहुल श्रीवास्तव। राहुल श्रीवास्तव आप यहाँ पर इमेज में दिख पाएंगे, ये हैं। तो इनको अभी हाल ही में चौहत्तरवां ग्रैंड मास्टर बनने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। इन्होंने अभी हाल ही में दोस्तों 2500 पॉइंट्स अपने स्कोर कर लिए हुए हैं। ठीक है, तो 2500 येलो पॉइंट को पार कर चुके हैं और ये अब फाइट रेटिंग की 2500 पॉइंट पार करने के बाद ग्रैंड मास्टर का खिताब अपने नाम कर चुके हैं। भारत के अभी रिसेंट जो पिछले हुए हैं टॉप थ्री जो ग्रैंड मास्टर, उनके भी नाम आपको पता होना चाहिए। जैसे तिहत्तरवें भरत सुब्रमण्यम बने थे, बहत्तरवें बने थे मित्रवाह गुहा, इकहत्तरवें बने थे संकल्प गुप्ता। क्लियर क्लियर है। और अगर पूछा जाए आपसे कि महिलाओं में, तो महिलाओं में अभी आप बताएंगे तेईसवीं बनी थी प्रियंका नुटक्की, प्रियंका नुटक्की, और बाईसवीं बनी थी दिव्या देशमुख, दिव्या देशमुख। क्लियर है। तो ये महिलाओं का है, तो ये भी आप याद रखेंगे। अगला, हाल ही में फिनो पेमेंट बैंक ने माध्यम व्यापार मालिकों को, को दुकान बीमा कवरेज प्रदान करने के लिए किससे समझौता किया है? तो फिनो पेमेंट बैंक ने अभी हाल ही में गो डिजिट के साथ समझौता किया हुआ है दोस्तों, जिससे जो मध्यम व्यापार मालिक हैं, जो M S sector, M S M E sector के जो दुकान मालिक हैं खास करके, तो उनको बीमा कवरेज मिल सके। जो छोटे दुकानदार, मझले दुकानदार वाले हैं, उनको बीमा कवरेज मिल सके। यहाँ पर आप बिजनेस स्टैंडर्ड का आर्टिकल देख पाएंगे, Fino payment bank partner with Go Digit general insurance insurance limited. ठीक है, तो इसके साथ पार्टनर किया हुआ है, जिससे जो छोटे स्मॉल एंड जो मीडियम बिजनेसेस हैं उनको बेनिफिट मिल सके डिजिट्स का लोन वगैरह मिलने में। तो फिनो पेमेंट बैंक के साथ ये समझौता हुआ है। अगर मान लीजिए दुकान है आपकी, आपकी दुकान में चोरी हो जाती है, भूकंप की वजह से आपकी दुकान नष्ट हो जाती है, आग लग जाता है, बिजली, तूफान, बाढ़ वगैरह, दंगा के कारण कोई नुकसान आता है, तो फिर ये बीमा कवरेज प्रोवाइड करेगा। क्लियर है। तो फिनो पेमेंट गो डिजिट के साथ समझौता हुआ। फिनो पेमेंट बैंक के बारे में बात करेंगे, 2017 में स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर इसका मुंबई में ही है, जुईनगर में, और एमडी और सीईओ हैं ऋषि गुप्ता। क्लियर है। तो ये तो आज के दिन के टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चंस थे। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर ज़रूर कर देना दोस्त। शेयर करोगे तो भी तभी अच्छा लगेगा, हमको भी ऐसा लगेगा कि हमने जो मेहनत की है वो आपके लिए यूज़फुल रही है। लास्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो गुरु घासीदास वन्यजीव अभ्यारण्य ये छत्तीसगढ़ में है और मैंने आपको बताया था अभी ऑफिशियली इसे घोषित नहीं किया गया है, अभी ये तिरपनवा लगा हुआ है, मतलब अगला अगर होगा ऑफिशियल भारत में तो यही होने वाला है। लेकिन अगर पूछा जाए कितने अभी हैं तो आप बताएंगे बावन। इसको लेकर के कल काफ़ी लोग कंफ्यूज थे कि आप तो बता रहे हैं कि मतलब बावन है लेकिन तिरपन है एक्चुअली में। तो देखिए तिरपन तो है, मतलब तिरपनवा ये लगा हुआ है नंबर में, लेकिन अगर अभी ऑफिशियल अगर पूछा जाए कि कौन बिल्कुल हो चुका है तो बावन हो चुका है, अभी तिरपनवा ये प्रस्तावित है, ठीक है, जैसे कहते हैं ना प्रस्ताव में है। तो अभी अगला बनेगा अगर कोई तो यही बनेगा, गुरु घासीदास है, ठीक है, अभी बावन है। चलिए अगला कौन सा देश 2023-24 के लिए यूएनएससी का अस्थायी सदस्य बना? तो मोजाम्बिक बना हुआ है। ओके, आज आपके लिए क्वेश्चन क्या है? आज है जिला कौशल विकास योजना उत्कृष्टता पुरस्कार का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया, इसमें टॉप सिटीज कौन कौन रही ये भी आप बताएंगे। तंबाकू में पाए जाने वाले मादक पदार्थ को किस नाम से जाना जाता है? बाकी भी और कुछ मादक पदार्थ के नाम दिए गए हैं, उनका भी आप बता सकते हैं कहाँ कहाँ पर क्या पाया जाता है। फिलहाल वीडियो इतना ही रखते हैं दोस्तों। वीडियो में ई बुक और पीडीएफ, क्विज सारा कुछ आपको मिल जाएगा हमारे एप्लीकेशन पर, MJT app Google Play Store से जाकर के डाउनलोड कीजिए। यहीं पर आपको बेहतरीन वीडियो कोर्सेज मिल जाएंगे इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स के। चलिए, तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों जुड़ने के लिए। मिलेंगे अब अगले दिन की वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।